So what is up guys, welcome to financial funda. इस चैनल पे हम यूजुअली जब स्किल्स की बात करते हैं तो हम बात करते हैं यार आपको पाइथन आता है या जावास्क्रिप्ट आता है या डेटा साइंस आता है या आपको फाइनेंशियल मार्केट्स का एनालिसिस आता है, इस तरह के स्किल्स की बात करते हैं। बट यहाँ पे हम किस तरह के स्किल्स की बात नहीं करते, वो स्किल्स जो हर एक एम्प्लॉयर आप में चाहता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ आपका जॉब प्रोफाइल क्या है। अगर आप प्रोग्रामर बन रहे हैं, यानी डेवलपर बन रहे हैं, अगर आप मार्केटिंग के फील्ड में जा रहे हैं, अगर आप फाइनेंस के फील्ड में जा रहे हैं, जहाँ पे भी आप जा रहे हैं, आज के वीडियो में हम वो स्किल्स डिस्कस करेंगे जो स्किल्स एक हर एम्प्लॉयर अगर आपके पास हैं तो आपसे बहुत ज़्यादा खुश होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने जो है लाइक बटन ऑलरेडी दबा दिया है एंड चैनल पे सब्सक्राइब आप हो चुके हैं because आपको ऐसे वीडियोस पसंद है। तो let's talk about skills. So first skill guys क्या हो सकती है, आपको क्या लगता है यहाँ पे? सो फर्स्ट स्किल बेसिकली अगर आपने गेस अभी तक नहीं किया इज रिसोर्सफुलनेस, यानी कि आपका ability to get things done, to learn things on your own and not be dependent on आपका कंपनी। नाउ आप बोलोगे यार मैं कंपनी में आया हूँ, कंपनी वालों का काम है मेरे को सिखाना, सो that is आपका training period and all of that. तो कंपनी का खुद का डेटाबेस होता है, चीज़ों का, प्रोसेसेस का, सिस्टम्स का, that is separate. But जब आप किसी भी चीज़ पे किसी भी एम्प्लॉयर के पास काम कर रहे होगे, किसी भी जॉब में आप हैं, तो आप बात बात पे बॉस के पास जाते हैं या बात बात पे टीम वालों को आप उनके प्राइमरी प्रायोरिटी वन यानी पी वन टास्क से आप उनको डिस्ट्रैक्ट करते हैं या आप अपने आप चीज़ें थोड़ी बहुत सॉर्ट कर लेते हैं। तो रिसोर्सफुलनेस स्लैश ऑटोनॉमी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप बिहेव करें as a company of one within a company, right. So उसका फ़ायदा ये होता है कि एम्प्लॉयर्स का जो टाइम, पैसा, वो सारी चीज़ें बचती हैं, आप थोड़ा सा इन डेप्थ घुस जाते हो। उसके दो तरफे फ़ायदे, एक तो एम्प्लॉयर्स को पसंद है कि यार ये लोग ज़्यादा, ये बंदा जो है ये ज़्यादा तंग नहीं करता, या ये बंदा जो है बेसिकली इसको बहुत सारी हैंड होल्डिंग नहीं लगती एम्प्लॉयर के साइड से। प्लस आपकी तरफ से क्या प्लस, आप इतना डेप्थ में जा सकते हो उस एम्प्लॉयर के काम के अच्छे से कि आप एक तरह के लिंच पिन बन सकते हो। अब लिंच पिन क्या है ये अगर आप पूछ रहे हैं तो लिंच पिन गाइस वो आदमी है या वो औरत आदमी, व्हेन आई से आदमी consider it gender neutral, is कि जब कंपनी बुरे वक्त में जाएगी ना, ये एक वो पर्सन होगा जिसको निकाला नहीं जाएगा। Like linchpin is the indispensable person, right. तो वहाँ लिंच पिन कैसे बन सकते हो, उसका एक बुक है, सेथ गोडिन है, बहुत ही पॉपुलर मार्केटर है, लाइक लिटरली रिचर्ड ब्रांसन वगैरह उनके मार्केटिंग के ब्लॉग्स और ये सब सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं। सो सेथ गोडिन कि वो बुक है Linchpin, one of my all time favourite books, उसका मैं लिंक नीचे छोड़ दूंगा, वो आप चेकआउट कर सकते हो। तो आप लिंचपिन, लिंचपिन यहाँ पे बन सकते हो अगर आप यहाँ अपने आप चीज़ें सॉल्व करने के एंड रिसोर्सफुल आप कंपनी के अंदर हैं तो। नंबर दो guys is time management. Now why do I say time management? तो मैंने नोटिस किया है बहुत बार कम्युनिकेशन यहाँ पे वीक रहता है, and when I say time management I do mean communication also. तो यहाँ पे पॉइंट क्या है, मैक्सिमम लोग जब किसी ना किसी टास्क की डेडलाइन करते हैं, कोई मीटिंग की बात आती है, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। तो अगर आपने डेडलाइन बोला है कि मंडे सुबह नौ बजे मिल जाएगा तो मंडे सुबह नौ बजे मिल जाए। अगर लेट हो रहा है तो सैटरडे को या संडे को ही मैसेज चला जाए कि भाई मंडे सुबह नौ बजे की बजाय लेट हो रहा है, दोपहर के दो बजे तक हो जाएगा। That communication is very important. Monday सुबह नौ बजे आ रहा है बट सुबह eight forty five A M you text the boss, you text the team कि यार यहाँ पे डिलीवरेबल लेट हो रहा है, तो सब लोग ना ही आपसे पिस्ड ऑफ होंगे बट वहाँ पे काम बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा। एंड उसको जो, जो अभी आपका डिलीवरेबल था उसका शायद क्लाइंट के साथ कम्युनिकेशन होना था, शायद ऐसा कुछ होना था जो नहीं हुआ, right. And I you will be very surprised, जब मैं यूएस में पढ़ रहा था मास्टर्स, तो वहाँ पे हमारा एक प्रोफेसर था, स्ट्रैटेजी का प्रोफेसर था, एंड उसने जर्मनी में भी काम किया है, स्विट्ज़रलैंड में भी काम किया है, यूएस में भी काम किया, अलग अलग कंट्रीज़ में रहा है एंड काम किया था उस-, उसने। And he told us a story once when he had Indian teammates. तो उसके, उसका एक्सपीरियंस कुछ ऐसा था कि यार वो लोग लास्ट लास्ट में जाके डेडलाइन कम्युनिकेट कर रहे थे, पहले नहीं कर रहे थे। एंड अब वो बायस नहीं था because वो सारे कंट्रीज़ के लोगों के साथ काम करता है, बट तो वो बोलता था कि यार जर्मन टाइम पे पूरी दुनिया को चलना चाहिए। अमेरिकन्स भी नाटक करते हैं, इटालियंस भी नाटक करते हैं, इंडियंस भी नाटक करते हैं in terms of when it comes to time पे पहुंचना, राइट। आपको पता ही होगा शादी पे अपन लोग टाइम पे कभी पहुंचते नहीं है। तो वो चीज़ को लेके उसने बताया था कि यार हम लोगों को जर्मन टाइम पे चलना चाहिए, वो प्रोफेशनलिज्म दिखाता है, इट इज़ इंपॉर्टेंट, राइट। तो nine A M means nine A M आप वहाँ पे हो। ये सारी जो चीज़ें हैं ये इंपॉर्टेंट है, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। सोच लो आपने किसी को एक मिनट वेटिंग छोड़ा, तीन बार आपने किसी को एक मिनट वेटिंग छोड़ दिया, वो बंदे को लगा यार ये बंदा ना लेट है, वो ये नहीं देखेगा एक मिनट लेट है, बोला लेट है बंदा, रेगुलरली लेट है, राइट। वहाँ पे आपका जो ओवरऑल इंप्रेशन है वो ख़राब होता है ना, आपका करियर ट्रेजेक्ट्री यहाँ पे अफेक्ट होता है कहीं ना कहीं, क्योंकि सबकॉन्शियस जो बायसेस हैं वो बनने लगते हैं, बंदे बंदा ना चाहते हुए भी आपके अगेंस्ट होने लगता है। तो ये टाइम मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाता है। एंड जैसा कि मैंने इसी में मेंशन किया कम्युनिकेशन, तो let's talk about communication, right. तो मेरे मेंटर ने मुझे जब मैंने स्टार्ट किया था, सो यूएस से मास्टर्स किया, जॉब वहाँ पे ऑफर था, नहा लेते हुए इंडिया आया, मार्केटिंग एजेंसी स्टार्ट किया, यूएस एंड कनाडा के क्लाइंट्स के साथ काम करना स्टार्ट किया। तो उसने, मेरे मेंटर ने मुझे बताया था कि यार तू कम्युनिकेट कम करता है।
You should communicate to the border, to the point जहाँ पे बंदा इरिटेट हो जाए कि यार ये बंदा कितना कम्युनिकेट करता है। सो, ज़बरदस्ती नहीं करना है, अब मैं ये कर रहा हूँ, अब मैं पानी पी रहा हूँ, ये नहीं, एक्चुअल काम, but you communicate almost to the border of bothering them, right? And that is very good in terms of, see, बंदा चिढ़ेगा ज़रूर, बट उसको लग रहा है ये, ये बंदा कम्युनिकेट हमेशा करता है, अगर कुछ होगा तो मेरे तक बात पहुंच जाएगी, मुझे पता लग जाएगा ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम नहीं है, राइट? सो आपसे लोग चिढ़ेंगे ज़रूर, but when when it will come to your work ethic, आपका इंप्रेशन अलग बन जाता है लोगों के दिमाग में कि हाँ यार ये बंदा कम्युनिकेट कर देता है, कुछ भी इश्यू होता है, कुछ पॉजिटिव होता है, he communicates regularly, communicates on time, gives us time ताकि हम प्रॉब्लम अगर कोई आ गई है उसको सॉल्व करने के लिए प्रिपेयर कर सके, ये सारी चीज़ें, राइट? तो लोगों को पर्सनल लेवल पे थोड़ा चिढ़ने दो, आपका शायद मजाक भी बनाए जब आप उनके साथ पार्टी वार्टी पे जाओगे, खाने पीने जाओगे तो बोले यार यार तू कितना कितना मैसेज करता है, कितनी चीज़ें बोलता है, इतना सब बोलने का ज़रूरत नहीं है। But when it will come to professional work, आप सोचो किसको ट्रस्ट किया जाएगा आपके कंपनी में, then that's very very important to know. And by the way, ये सारी चीज़ों के साथ मैं क्या गिवन ले रहा हूँ, मैं गिवन ले रहा हूँ कि जो भी उस टास्क या जो भी आपका जॉब है उसका जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है, टेक्निकल रिक्वायरमेंट है, वो तो है ही, plus all of these things that you have, right? So moving on, of course like button दबा दें अगर नहीं दबाया अब तक। सो कम्युनिकेशन में एक चीज़ और आ जाती है, that is communicating clearly and concisely. बड़ी बड़ी कहानियाँ नहीं डालनी है अपने को, अपने को क्लियर कम्युनिकेशन चाहिए। प्रेफरेबली अगर आप इंग्लिश सीख सके तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं अबे इंग्लिश सीखने की क्या ज़रूरत है वगैरह। अगर आपको ग्लोबल मार्केट में काम करना है देन इंग्लिश आनी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप टाइम दें, दो साल तीन साल दें, कोई बात नहीं, बट अगर आ जाएगी तो आपका करियर बहुत अलग तरीके से प्रोग्रेस कर सकता है। आप जितना भी बोल लें कि Hindi Hindi Hindi, but you will have to deal with people who speak English, जिनको हिंदी नहीं आती। अब आप ये बहुत सारे लोग मुझे भी बोलते हैं वो लोग हिंदी सीख कर आए, कूल, ठीक है, राइट, कोई बात नहीं, अपन उनको बोल देंगे क्लाइंट तू हिंदी सीख क्या पहले, नहीं पैसा मत दे मेरे को, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें यहाँ पे देखना है। एंड मे बी मे बी आप ऐसा बोल लो, लास्ट स्किल जिसको आप, which is a tricky skill to get, and ये बहुत सारे एक्सपीरियंस के बाद आती है, एंड ये इतना ईजिली आती नहीं है और सबको नहीं आती, कुछ लोगों को बीस बीस साल के एक्सपीरियंस के बाद भी नहीं आती। That is understanding the industry इतना अच्छे से कि आपको पता है कि क्या इश्यूज हो सकते हैं इस तरह की चीज़ से एंड क्या एक्सपेक्टेशन है। इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मैं online content, social media, e commerce, marketing, इसमें बहुत सालों से हूँ अभी, राइट। इन जनरल मार्केटिंग में बहुत सालों से हूँ। Multiple products we launched, done millions and millions of dollars in sales with those products.
वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे सीखने को मिली है। मैं ये नहीं कह रहा मैंने कोई बड़े तीर गाड़े, बहुत बड़े बड़े लोग हैं मेरे से, बट मुझे एक चीज़ इतने साल एक इंडस्ट्री में, एक मार्केट में होने के बाद मुझे एक चीज़ सीखने को मिली है, स्पेशली जैसे यूट्यूब है। यूट्यूब पे I have I think what now eight nine hundred plus videos, maybe even a thousand plus videos. मुझे पहले थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि फॉर एग्जांपल अगर मैं यूट्यूब का एग्जांपल दूँ, पहले आइडिया हो जाता है कि ये वीडियो कैसा परफॉर्म करेगा, चाहे मैं मेरी तरफ से टाइटल जितना ही क्लिक बेट ही डाल लूँ, थंबनेल जितना ही क्लिक बेट ही डाल लूँ, from topic, from how I am talking in that video, मुझे एक थोड़ा सा आइडिया रहता है कि यार ये वीडियो इस तरह से परफॉर्म करेगा। वो क्या है? That is understanding the audience, understanding the market जिसको मैं टारगेट कर रहा हूँ। एंड इट टेक्स ईयर्स कि आप एक नए फील्ड में घुसें एंड आपको इमीडिएटली ऑडियंस समझ में आ जाए। तो ये थोड़ा सा टफ है, बट इसका फ़ायदा क्या है, ये ऐसा होता है बेसिकली इसमें फ़ायदा कि आप पॉजिटिव्स भी गेस कर सकते हो, आप नेगेटिव्स भी गेस कर सकते हो, मोटा मोटा प्रोबेबिलिटी जो है बेटर हो जाती है आपकी गेस करने की। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि आप मोटा मोटा एक तरह से ऐसे बन जाते हो कि आप फ्यूचर प्रिडिक्ट कर सकते हो, पॉजिटिव या नेगेटिव। एंड दैट स्किल अगर आप में आ गई है बहुत ही अच्छा है। अब इसको डेवलप कैसे करते हैं? Unfortunately I don't have an answer. I think a lot of it has to do कि हम उस फील्ड में इतना डेप्थ में हैं, डेली हैं, घंटों घंटों डेली उस फील्ड में बिता रहे हैं कि सबकॉन्शियसली हमारा ब्रेन जो है वो कनेक्शंस बनाने लगता है अलग अलग तरीके के, एंड हम लोगों को पता लगने लगता है। It's same as like driving, right? अभी आप गाड़ी चलाओगे या टू व्हीलर चलाओगे तो आपने नोटिस किया कि आप, आप कौन जब घर जा रहे हो, मान लो ट्यूशन से घर जा रहे हो, ऐसा कुछ है, तो आप खुद सोच अभी मैं हैंडल मोड़ रहा हूँ, अभी मैं हॉर्न बजा रहा हूँ, ऐसा नहीं करते। अपने आप हॉर्न बजता है, अपने आप हैंडल मुड़ता है, अपने आप गाड़ी चलती है, ऐसा लगता है ना। तो वो क्या है, that is your subconscious taking control over something जिसके ऊपर आपने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर दिया है। अब मेंटल फोकस यहाँ पे ना होते हुए रोड पे हो सकता है, right? So that is very important. उस तरह का जो मैं एक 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 सबकॉन्शियस एबिलिटी की बात करूँ, दैट टेक्स टाइम, बट अगर आप वो बिल्ड कर सकते हैं, usually if you read a lot, if you study a lot about a field, अगर आप रिसर्च पेपर्स पढ़े, मार्केट में क्या हो रहा है उस पर ध्यान दें, ज़्यादा से ज़्यादा दिमाग अपना उस फील्ड की तरफ लगाएं, क्रिटिकल थिंकिंग पे लगाएं, एंड एंड सिस्टम्स क्या चल रहे हैं, प्रोसेसेस क्या है, कहाँ क्या फेल हुआ, कहाँ क्या पास हुआ, वो सारे एंगल्स अगर आप एक्सप्लोर करेंगे तो that is going to be very very helpful to develop that. But unfortunately there is not an a, a direct answer to this, unfortunately. So that's it. ये कुछ स्किल्स थे जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था। होप इसमें आपको किसी भी स्किल में वैल्यू यहाँ पे मिली होगी। अगर ऐसा है तो as always guys like button ज़रूर दबाएं, थोड़ा प्रोत्साहन दें, एंड इसके साथ साथ जो है सब्सक्राइब भी आप चैनल पे कर सकते हैं अगर आपको इस तरह के वीडियोस में इंटरेस्ट है। This is Shivam signing off from financial funda. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।